हेलो फ्रेंड्स, Qamar kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हमने तीन अंडे लिए हैं और ये हरी धनिया है और दो हरी मिर्च है, प्याज है। इन सभी को हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स नए हैं तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उस हमने प्याज को भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और दो टमाटर लिया है, इसे भी हम धो लिया था और इसको भी छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे वेजिटेबल्स कट कर लिए हैं। तो अब चलते हैं, इसको एक साइड रख देते हैं और फिर अंडे तोड़ लेते हैं। अब इसमें हम थोड़े से आवश्यकता अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अब इसे हम फेंट कर एक साइड रख लेंगे और अब गैस की तरफ चलते हैं। तो हमने पैन चढ़ा दिया है मीडियम आंच पे और इसमें हम एक बड़े चम्मच सरसों का ऑयल डालेंगे और ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें प्याज डालेंगे, जो बारीक कटी हुई प्याज है। और बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है झटपट से ये रेसिपी और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप सुबह के टाइम बनाइए, शाम के टाइम बनाइए, बच्चों के टिफ़िन में दीजिए, बहुत मज़े का होता है ये रेसिपी। तो इसे हम हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया है, हल्का गुलाबी हो गया है प्याज। तो अब हम इसमें बारीक कटी हुई टमाटर डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे और टमाटर सॉफ्ट होने तक इसको हम पकाएंगे स्लो आंच पे। आंच को हम स्लो कर देंगे।
और इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो हमारा टमाटर और जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया हमारा और आँच हमने मीडियम रखा है। फ्रेंड्स इस रेसिपी को आप देखकर जो अंडे नहीं खाते ना, वो भी खाने लगेंगे इसे देखकर, इतनी टेस्टी ये बनती है। तो फ्रेंड्स देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और हम जो हमने अंडा फेंट कर रखा है इसमें डाल देंगे। और इसमें थोड़ा सा हरी धनिया डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसको हम मीडियम आंच पे अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम फटाफट से हमारा ये रेसिपी बन जाती है और कोई टाइम नहीं लगता। पाँच से छः मिनट के अंदर अंदर ये रेसिपी बन जाती है झटपट से। और बच, सुबह के टाइम बच्चों के टिफ़िन में आप दीजिए, फटाफट से रेडी हो जाता है ये रेसिपी। और बच्चे पराठे के साथ, रोटी के साथ बहुत शौक़ से खा लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमने थोड़ा सा हरी हरी धनिया से गार्निश कर दिया और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से और ये हमारी रेसिपी बनकर रेडी हो गई है। हम गैस बंद कर देंगे और बहुत ही प्यारी खुशबू इसकी आ रही है। तो चलिए हम इसको डिश आउट करते हैं। ये रहा हमारा गर्मा गर्म अंडे की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी बनती है नाश्ता। इसे गर्मा गर्म पराठे के साथ, रोटी के साथ खाइए, बहुत पसंद आएगा आपको और बच्चों को बहुत पसंद आने वाला ये रेसिपी। तो ये रहा हमारा गर्मा गर्म अंडे की रेसिपी, अंडे का नाश्ता। ये देखिए फ्रेंड्स, उम्मीद हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई, थोड़ा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को दो सेकंड निकाल कर सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अच्छे लगे तो दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।